Good morning students, class nine chapter number seven का topic number 7.9 and topic number 7.10 जो है हमने डिस्कस करना है आज। तो 7.9 जो टॉपिक है वो है हुक्स लॉ। इससे पहले हमने आर्किमिडीज़ लॉ पढ़ा था, आज हम हुक्स लॉ को देखते हैं। हुक्स लॉ की जो स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट कहती है the strain produced in a body by the stress is directly proportional to the stress within the elastic limit of the body. इसका मतलब ये है स्टूडेंट्स कि स्ट्रेन जो है, जो चेंज है बॉडी में जो प्रोड्यूस होता है जब आप स्ट्रेस लगाते हैं उसको, ठीक है, स्ट्रेस लगाने से, प्रेस करने से, उसको ओपन करने से उसकी शेप चेंज हो जाती है ना, लेंथ चेंज हो जाती है, वॉल्यूम चेंज हो जाता है, उस चीज़ की बात हो रही है। वो जो है स्ट्रेन जो है प्रोड्यूस होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, स्ट्रेस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। स्ट्रेस बढ़ेगा तो शेप ज़्यादा चेंज होगी, स्ट्रेन ज़्यादा होगा। और मेन बात यह है कि within the elastic limit, elastic limit क्या होता है कि कोई चीज़ अपनी लिमिट को क्रॉस ना करे, आप स्प्रिंग को खोलें, आप इतना खोलें कि स्प्रिंग वापस अपनी असली हालत में आने की कुव्वत रखता हो। अगर वो वापस अपनी असली हालत में नहीं आया तो वापस वो उसका स्ट्रेस बरकरार नहीं रहेगा, ठीक है। तो इस बात को लेके फिर उन्होंने कहा जी इसका मतलब ये है कि स्ट्रेस जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्ट्रेन के। जब आपने डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का जो साइन है उसको रिमूव करना चाहा तो कांस्टेंट आ गया वहाँ पे। तो अगर मैं कांस्टेंट की वैल्यू निकालना चाहूँ तो स्ट्रेस डिवाइडेड बाय स्ट्रेन, ये जो स्ट्रेन है ये नीचे आ गया यहाँ पे, ठीक है जी। तो हुक्स लॉ जो है एप्लीकेबल कहाँ पे होता है, ऑल टाइप्स ऑफ मैटर या जो चीज़ डिफॉर्म हो सकती है वहाँ पे ये अप्लाई होता है। यही चीज़ आपके टॉपिक में लिखी हुई है। इलास्टिक लिमिट मैं आपको बता रहा था क्या होती है, उसकी एक बाकायदा डेफिनेशन है, वो आप देख लें। When a stress crosses the limit to recover into the original length, shape और its volume, it is called the elastic limit. तो ये मेरे पास एक हुक्स लॉ एक छोटा सा टॉपिक था, ये हमने देख लिया। अब चलते हैं 7.10 की जानिब। मेरा टॉपिक का नाम है यंग्स मॉड्यूलस। यंग्स मॉड्यूलस क्या होता है? यंग्स मॉड्यूलस बेसिकली एक रेशो है स्ट्रेस और टेंसाइल स्ट्रेन के दरमियान में। Ratio of stress to the tensile strain is called Young modulus. अब वाई से यंग मॉड्यूलस हो गया तो Y is equal to stress divided by tensile strain. अब मेरे पास फॉर एग्जांपल मैंने एक लेंथ ली, मैंने उसको ओपन किया। जब मैंने उसको ओपन किया तो उनका डिफरेंस जो है, एक इनिशियल लेंथ एक फाइनल लेंथ, उनका डिफरेंस आएगा एल माइनस एल नोड। तो मैंने इसको कह दिया एल माइनस एल नोड। अब मैंने वैल्यू पुट करनी है इसके अंदर स्ट्रेस की और टेंसाइल स्ट्रेन की। तो पहले मैं स्ट्रेस की फाइंड करता हूँ, फिर मैं टेंसाइल स्ट्रेन की देखता हूँ। स्ट्रेस बेसिकली मेरे पास होता है फोर्स पर यूनिट एरिया। तो F divided by A stress की वैल्यू बन गई। टेंसाइल स्ट्रेन की लेंथ, दोनों लेंथ का जो डिफरेंस है वो L minus L naught divided by main length L naught, ठीक है। अब टेंसाइल स्ट्रेन की वैल्यू बन गई L divided by L naught. अब इनके अंदर मैं इनको पुट कर दूंगा। ये मेरे पास फार्मूला है, स्ट्रेस की जगह पर मैंने लिख दिया F by A, tensile strain के अंदर मैंने लिख दिया del L divided by L naught. अब ये डिवाइड हो रहे हैं तो मैंने ये बात बताई कि F divided by A, F by A divide हो रहा है del L divided by L naught के साथ। तो आपको पता है जब डिवाइड डिफॉर्म होगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, वो रेसिप्रोकल हो जाएंगी वैल्यूज़। जब मैंने इनको रेसिप्रोकल किया तो ये कुछ इस तरह से मेरे पास आ गया, ठीक है। तो F L naught A del L, तो ये मेरे पास फार्मूला बन गया यंग्स मॉडुलस का। तो ठीक है, तो ये मेरे पास एक यंग मॉडुलस का टॉपिक था। ये टॉपिक था 7.10, टॉपिक नंबर मेरे पास 7.10 था, ये मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, 7.10 टॉपिक था। इधर वाई आना है, तो ये मेरे पास वाई की वैल्यू आ गई F L naught divided by A del L. ये मेरे पास दो टॉपिक थे। यंग मॉडुलस का जो यूनिट है वो होता है newton metre per square, as same as the pressure. तो ये मेरे पास टॉपिक थे। तो ये हमारा चैप्टर नंबर जो 7 है अल्हम्दुलिल्लाह ये क्लियर हो चुका। आगे इसके जो भी क्वेश्चन रिव्यू वगैरह होंगे, न्यूमेरिकल्स होंगे, हम उनको इंशाल्लाह जल्दी करेंगे। आपको कोई बात समझ आए तो वीडियो को बार बार सुन लिया करें, वीडियो को रोक के सुन लिया करें, लेकिन बात इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी, क्योंकि मैं एक एक बात को क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।